आप सभी को मेरा नमस्कार। मैं रोहित मिश्रा आप सभी का RBS MAHAVIDYALAYA के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत करता हूँ। छात्रों, मैं आज जो है आप सबके बीच जो है एक महत्वपूर्ण क्लास के साथ जो है वो उपस्थित हुआ हूँ। आप सब जैसा कि जानते हैं कि ये जो बीएससी एग्रीकल्चर आप पढ़ रहे हैं या आप लोग का जिसका कंप्लीट हो चुका है, तो ये एक आपका जो है आपकी न्यू है। आगे भविष्य में जिस भी कंपटीशन में बैठेंगे उस सभी कंपटीशंस में आपके जो है वो जो एग्रीकल्चर के कंपटीशन हैं उसमें इन्हीं सब जो मैं पढ़ा रहा हूँ उन्हीं से सारे क्वेश्चन आने हैं, कुछ अलग से नहीं आना है। तो अगर यही चीज़ें हम अच्छे से पढ़ते जाएं तो आने वाले समय में हमको अलग से कंपटीशन की तैयारी नहीं करनी पड़ेगी। यही सब चीज़ें जो है वो एक हमारी सफलता की जो है वो कड़ी के साथ जुड़ेंगी। अगर हम इन्हीं को जो है अच्छी तरीके से पूरे ध्यान तरीके से जो है उसको सही रूप से अवलोकित करते जाएं तो हमको किसी अलग से समय देने की या अलग से तैयारी करने की ज़रूरत जो है वो नहीं पड़ेगी। देखिए, आप जैसा कि एक मोटिवेशनल स्पीच है कि लहरों के डर से नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो जो कोशिश करता है उसकी कभी हार नहीं होती है, ठीक है ना। तो निरंतर बूंद बूंद से ही वो घड़ा भरता है। तो आपके जो आप जो इस समय कर रहे हो, जो आप निरंतर पढ़ाई कर रहे हो, वो एक जो है सागर की बूंद के समान है। अगर इसी में आप जो है इसी एक एक कड़ी को आप मजबूत करते जाइए तो एक बहुत बड़ा जो है वो ओ, सागर की तरीके का ज्ञान आपका तैयार हो जाएगा और भविष्य में अलग से कोई तैयारी करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, कोई अलग से समय देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और यही सब चीज़ें जो है आपको आगे सफलता दिलाएंगी। तो मेरे प्यारे छात्रों, आप बिल्कुल जो है लग जाइए अपनी सफलता की एक एक कड़ी के साथ जो है। और आज जो है जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, मैं जो है जितनी भी वो कृषि कीट विज्ञान की कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियां हैं जो हर एक कंपटीशन में पूछी जाती हैं, जैसे कि आपका I P B S, A F O, R R B, I P B S और जो ए एफ ओ के एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं, आपके इफ्को के मैनेजमेंट ट्रेनिंग के एग्ज़ाम में पूछी जाती हैं, यूपी ट्रिपल एस सी से रिलेटेड जो एग्ज़ाम्स हैं, चाहे वो आपके गन्ना पर्यवेक्षक हो, चाहे वो आपके कृषि तकनीक सहायक हो, चाहे वो आपके उद्यान निरीक्षक हो, चाहे वो आपके प्लांट प्रोटेक्शन हो, और साथ ही साथ जो है यूपी पीएससी लेवल की आयोग की जो वैकेंसीज आती हैं उसमें भी जो है चाहे जो पीसीएस लेवल के एग्ज़ाम्स होते हैं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट के, उसमें भी तमाम प्रकार के जो है वो क्वेश्चन जो है वो कहीं ना कहीं जो है ये आपके शॉर्ट जो Terminology है आपके एग्रीकल्चर से रिलेटेड, उससे आपके कहीं ना कहीं क्वेश्चन जो है वो पुटअप किए जाते रहते हैं। तो यहाँ तक कि एकेडमिक में भी जो है आपके जो एक पोर्शन होता है साठ नोट्स का, उसमें भी जो है ये महत्वपूर्ण शब्दावलियों से रिलेटेड आपकी जो है परिभाषाएं वो आती रहती हैं। तो ये जो मैं आज आपको टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूँ, ये आपके जो है एकेडमिक के साथ साथ जो है वो कंपटीशन के पर्पज़ से भी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो छात्रों, मेरी आशा है कि आप सब जो है इसको पूर्ण उमंग के साथ, नए जोश के साथ जो है इसको पढ़ेंगे और कोई भी समस्या होती है तो आप तुरंत कमेंट्स में आकर के मुझसे पूछेंगे। तो आइए जो है एक नए अंदाज में मैं प्रारंभ करता हूँ ये नए टॉपिक के साथ जो है, जो कृषि कीट विज्ञान की जो है वो कुछ महत्वपूर्ण शब्दावलियाँ है, उसको मैं पढ़ता हूँ आपके, उसके बारे में हम लोग जो है वो स्टडी करते हैं। तो जैसे कृषि कीट विज्ञान की कुछ महत्वपूर्ण प्रमुख शब्दावलियाँ हैं, जो इम्पोर्टेंट Terminology हैं, उसका स्टडी हम जो है वो करते हैं। मैंने इसको जो है वो दो पार्ट में तैयार किया है। तो पहला पार्ट जो है आइए मैं आप जो है स्टार्ट करता हूँ आपके साथ में। तो सबसे पहला है कि कीट विज्ञान है क्या, what is entomology, ठीक है ना। तो Entomology जो है वो एक प्रकार का जो है Entomology ग्रीक भाषा के दो शब्दों से मिलके बना है। कितने शब्दों से मिलके बना है? दो शब्दों के मिलके बना है। पहला जो है वो है इंटमोन और दूसरा होता है लॉगस। इंटमोन और लागस। इंटमोन का अर्थ होता है यानी इंसेक्ट यानी कीट, और लागस का अर्थ होता है नॉलेज या स्टडी करना भी इसको कहते हैं, स्टडी, नॉलेज या स्टडी करना। तो Entomology दो ग्रीक वर्ड से मिला है, पहला इंटमोन और दूसरा होता है लॉगस। इंटमोन का अर्थ होता है इंसेक्ट और लॉगस का अर्थ होता है नॉलेज या स्टडी करना। अर्थात ऐसा विज्ञान जिसमें हम कीटों का अध्ययन करते हैं उसे हम क्या कहते हैं, Entomology कहते हैं। Entomology में सारे कीट को अध्ययन करते हैं, जितने भी कीट्स हैं उसका अध्ययन हम किसमें करते हैं, Entomology में करते हैं। तो Entomology कीट विज्ञान या जंतु विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हम इसका अध्ययन करते हैं, कीटों का अध्ययन करते हैं। इसको हम इस प्रकार से भी डिफाइन करते हैं कि Entomology एक जंतु विज्ञान यानी जूलॉजी की वह शाखा है जिसके अंतर्गत हम जो है वो कीटों का अध्ययन करते हैं। Entomology is the branch of agriculture, entomology is the branch of entomology, it zoology, it deals with the agricultural pest related. अब बात आती है कृषि कीट विज्ञान की, Agriculture Entomology की। Agriculture Entomology कृषि कीट विज्ञान के अंतर्गत केवल ऐसे कीटों का अध्ययन किया जाता है जो किससे संबंधित होते हैं, फसलों से संबंधित होते हैं, यानी किससे संबंधित होते हैं, आपके क्रॉप्स से रिलेटेड होते हैं।
कृषि कीट विज्ञान जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, यह जो है वह विज्ञान है जिसके अंतर्गत हम जो है वो फसलों से संबंधित, फसलों को प्रभावित करने वाले जो है वो कीटों का अध्ययन करते हैं, ठीक है ना। तो ऐसे कीट कौन-कौन से होते हैं, जैसे फल छेदक हो गया, फली छेदक हो गया, एफिड्स हो गया, माइट्स हो गया, जो तमाम प्रकार के इंसेक्ट पेस्ट हैं जो फसलों को प्रभावित करते हैं, चाहे वो फील्ड में लगने वाले इंसेक्ट हों, चाहे जो है वो भंडारण में लगने वाले कीट हो, उन दोनों का अध्ययन हम किसमें करते हैं, आपके Agriculture Entomology के अंतर्गत जो है वो करते हैं। तो ऐसे कीट जो फसल से संबंधित होते हैं उसी उनका अध्ययन हम किसमें करते हैं, कृषि कीट विज्ञान के अंतर्गत करते हैं। चाहे वो आपके फील्ड यानी खेत में लगने वाले कीट हों, चाहे भंडारण में लगने वाले कीट हों, ठीक है, दोनों का अध्ययन इसमें अंतर्गत करते हैं। अब बात आती है क्या इंसेक्ट क्या है। कई सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन था कि सर इंसेक्ट का जो है वो आप डिफाइन करिए। तो कीट क्या होते हैं, वे जंतु जो वर्ग इंसेक्टा, इंसेक्टा क्लास इंसेक्टा के अंतर्गत आते हैं, जिसका शरीर जो है वो तीन भागों वक्ष और उदर में विभाजित हो, जिसमें तीन जोड़ी पैर पाए जाते हैं और दो जोड़ी पंख पाए जाते हैं, उन्हें वर्ग इंसेक्टा के सदस्यों का सामान्य कीट जो है वो कहते हैं। तो ऐसे जीव जंतु जो वर्ग इंसेक्टा यानी क्लास जो है इंसेक्टा के अंतर्गत जिसको रखा गया होता है, उसको जो है क्या, उसको हम कीट के अंतर्गत जो है लाते हैं। तो देखिए लगभग कीटों की जो है वो बीसों लाख प्रजातियां हैं, जिसमें से लगभग छः से छः से सात लाख जो प्रजातियां हैं वो किसके अंतर्गत आती हैं, आपके वर्ग इंसेक्टा के अंतर्गत जो है वो आती हैं। तो इंसेक्टा में जो है मुख्यतः आपके कीट आते हैं, जो कीट वर्ग है वो किसमें आता है, इंसेक्टा के अंतर्गत आता है। इसमें छः से सात लाख जो है वो प्रजातियां जो है वो आती हैं। इसके, इसका जो बॉडी होता है वो तीन भागों में विभाजित होता है, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन, ठीक है। किसमें होता है, जो बॉडी इनका विभाजित होता है, हेड, थोरेक्स और होता है एब्डोमेन। तो जो कीट होता है उसका बॉडी तीन भाग में विभाजित होता है, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन, ठीक है। और ये इनके जो है एक खासियत और होती है कि मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ आपको, एक मुझे अलग से स्लाइड में जा कर के आपको समझाना होगा।
इंसेक्ट, इंसेक्ट का मतलब होता है इन प्लस सेक्ट, यानी body is divided on segmented, यानी जो इनका शरीर होता है कीटों का वो अलग-अलग सेगमेंट्स में जो है वो विभाजित होता है इस प्रकार से। ये देखिए, हम्म, इनका जो शरीर होता है वो कई प्रकार से जो है वो सेगमेंट्स में डिवाइड होता है, इसीलिए क्या कहते हैं हमको सिक्योर। तो ऐसा, ऐसा जीव जिसका शरीर जो है वो कई खंडों में विभाजित होता है उसको क्या कहते हैं हम, इंसेक्ट कहते हैं। इंसेक्ट जो है, इंसेक्ट वो किस वर्ग में आता है, इंसेक्टा में आता है। किस वर्ग में आता है, इंसेक्टा में होता है। इंसेक्टा वर्ग जो होता है, क्लास इंसेक्टा, उसमें क्या आते हैं, आपके कीट वर्ग आते हैं। कीट, सारे कीट किसमें होते हैं, आपके इंसेक्टा में आते हैं। तो ये इंसेक्टा जो कीट होते हैं, इनके कीट की क्या पहचान होती है, सबसे पहले इनका करेक्टर होता है कि इनका शरीर जो होता है वो कई खंडों में विभाजित होता है। इनका शरीर कई खंडों में विभाजित होता है, विभाजित होता है। और इनका दूसरा क्या होता है करेक्टर इसमें कि इनका बॉडी जो होता है वो तीन भागों में विभाजित होता है। बॉडी इनका किसमें विभाजित होता है, हेड, थोरेक्स और एब्डोमेन। हेड को क्या कहते हैं, सिर, थोरेक्स को कहते हैं वक्ष, और एब्डोमेन कहते हैं इनका उदर, उदर या इसको पेट भी बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये तीन भागों में इनका जो है वो शरीर जो है विभाजित होता है। सिर में जो इनका होता है आपके माउथ पार्ट, एंटीना, एंटीनी और eye, compound eye, compound eye, ये किसमें होते हैं, सिर में पाए जाते हैं। और वक्ष में कौन सा होता है, आपके लेग्स यानी पैर और विंग्स। और उदर में क्या पाए जाते हैं आपके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, ठीक है। <clears throat> तो इस जो इनका बॉडी होता है वो कई खंडों में विभाजित होता है। ये किस क्लास में आते हैं? इंसेक्टा में आते हैं, यानी कीट वर्ग जो होता है वो इंसेक्टा के अंतर्गत आता है। और इनका जो शरीर होता है वो कई खंडों में विभाजित होता है। और जैसे हेड, थोरेक्स, एब्डोमेन, ये तीन मुख्य रूप से जो है वो इनके शरीर के जो है पार्ट्स होते हैं। हेड में यानी सिर, वक्ष और उदर। तो सिर में कौन कौन से भाग होते हैं? माउथ पार्ट यानी मुंह, एंटीना यानी एंटीनी और कंपाउंड यानी यानी आँख। आँख को क्या कहते हैं? ओसिलाई भी कहते हैं, ओसिलाई, ठीक है ना। वक्ष में क्या पाए जाते हैं? लेग्स और विंग, यानी इनके पैर और पंख जो है वो किसके अंतर्गत आते हैं? वक्ष यानी थोरेक्स के अंतर्गत आते हैं। और इनका जो लास्ट पार्ट होता है उसको कहते हैं एब्डोमेन। एब्डोमेन में क्या होता है? उधर, उधर में क्या पाता है? रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, या फिर जो है जिसमें आपके जो है वह एक्सक्रीटरी ऑर्गन्स होते हैं, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन आते हैं। ये जो है उधर होता है वो लगभग सात से आठ या नौ सेगमेंट में जो है वो विभाजित होता है। तो ये जो है वो छोटी सी जानकारी थी आपको इंसेक्ट के बारे में। चलिए फिर से आगे चलते हैं। तो ये जो है अब आता है अगला है एंटीनी। एंटीना जो है होता है इसे श्रृंगिका भी कहते हैं। यह कीटों के सिर आंखों के सामने प्रायः मध्य भाग में स्थित होते हैं। सभी प्रकार के कीटों में एंटीनी का रूपांतरण अलग-अलग होता है। एंटीनी का जो मुख्य कार्य होता है वो गंध का ज्ञान, स्वाद का ज्ञान, स्पर्श का ज्ञान, ध्वनि का ज्ञान, ये जो है एंटीनी के जो है वो मुख्य जो है वो कार्य होते हैं। तो इस प्रकार से एंटीना होता है। एंटीने में जो है इसे श्रृंगिका भी कहते हैं। यह कीटों के सिर पर वक के सामने प्रायः मध्य भाग में स्थित होते हैं। ये सभी प्रकार के कीटों में एंटीनी का रूपांतरण अलग-अलग होता है। एंटीनी का मुख्य कार्य जो होता है वो जैसे गंध का ज्ञान होता है, स्वाद का ज्ञान और स्पर्श का ज्ञान और ध्वनि का ज्ञान। तो आप जानते हैं कि जैसे आपके इस इंसेक्ट के बॉडी में जो है वो एंटीनी सबसे जो ऊपर की तरफ जो है ये दो लाइनें आप दिखती हैं उसको एंटीना बोलते हैं। एंटीना का जो कार्य होता है वो जो है मुख्य रूप से गंध का ज्ञान करना, स्वाद का ज्ञान और स्पर्श का ज्ञान और ध्वनि का ज्ञान करना होता है। इसको क्या कहते हैं, कभी-कभी एग्जाम से पूछे जाते हैं, इसको क्या कहते हैं? सेंसरी ऑर्गन्स, सेंसरी ऑर्गन्स में आता है ये, ठीक है। तो इस प्रकार से ये एंटीनी कई प्रकार की होती है, जैसे मोनिलीफॉर्म, मोनिलीफॉर्म, Serrate type, lamellate, pectinate, pectinate और बी पेक्टिनेट, ठीक है ना। तो एंटेनी का जो मॉडिफिकेशन होता है वो इंसेक्ट में अलग-अलग प्रकार का होता है, वो डिटेल में आप जो है वो फंडामेंटल्स में आप पढ़ेंगे। अब इसके बाद आता है इकोलॉजी, पारिस्थितिकी क्या है। तो किसी जीव तथा उसके वातावरण की परस्पर संबंध को पारिस्थितिकी जो है वो कहते हैं। जीव जिस वातावरण में रह रहा है, जिस क्लाइमेटिक कंडीशन में रह रहा है, उसका वातावरण के साथ जो है आपस में क्या संबंध है, इसका अध्ययन हम किसके अंतर्गत करते हैं, पारिस्थितिकी में। हमेशा जो है वातावरण में दो प्रकार के कंपोनेंट्स होते हैं, दो घटक होते हैं, बायोटिक और एबायोटिक। बायोटिक में कौन-कौन से कंपोनेंट आते हैं, यानी जैविक घटक कौन-कौन से आते हैं, जैसे सारे जीव जंतु, पेड़ पौधे, पशु पक्षी और आपके जो है ए, bacteria, fungus, virus, nematode, decomposer, ये सब का आपके जो है वो बायोटिक के अंतर्गत आते हैं। और एबायोटिक के अंतर्गत आता आपका जो है जैसे जल हो गया, तापमान हो गया, वर्षा जो है नमी हो गया, आपका प्रकाश हो गया, ये सारे तमाम प्रकार से ऑर्गेनिक सब्सटेंस हो गए, इनऑर्गेनिक सब्सटेंस हो गए, ये सारे आपके जो है एबायोटिक कंपोनेंट्स के अंतर्गत आते हैं। तो ये इन सारे चीज़ों से जो है वो मानव यानी जीव जो है वो घिरा होता है, कीट घिरा होता है। तो इन सब चीज़ों का जो आपस में संबंध होता है आपके जीव के साथ जो है इन इनऑर्गेनिक और ऑर्गेनिक, एबायोटिक और बायोटिक का जो आपस में कॉम्बिनेशन होता है एक दूसरे से, उसी को अध्ययन हम किसमें करते हैं, पारिस्थितिकी के अंतर्गत करते हैं। पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम जूलॉजिस्ट एच रिटर ने अठारह सौ अड़सठ में दिया था। यानी जो एच रिटर थे उन्नीस सौ अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में इन्होंने इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किया था। ये आपके सबसे, ये अक्सर जो है आपके एग्जाम्स में, कंपटीशन एग्जाम में जो है वो पूछा जाता है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट जो है वो पॉइंट्स है जो हर एक कंपटीशन में आपके पूछा गया था। अभी जो है कृषि तकनीक सहायक परीक्षा 2018 में जो है ये क्वेश्चन जो है आपसे पूछा जाता है और टीजीटी पीजीटी में अक्सर ये क्वेश्चन जो है वो आता रहता है। ठीक है, तो इसको याद रखेंगे। इसके बाद होता है हानिकारक कीट यानी हार्मफुल इंसेक्ट। हम्म, कीट जो है वो दो प्रकार से मुख्य रूप से बांटे गए हैं, एक होता है हानिकारक कीट और दूसरा होता है लाभदायक कीट। तो हानिकारक कीट क्या होते हैं? ऐसे कीट, कीटों का समूह जो प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से कृषि या मानव को हानि पहुंचाते हैं, हानिकारक कीट या हार्मफुल श्रेणी में आते हैं। तो ऐसे कीट जो होते हैं जो किसी न किसी रूप से, चाहे ह्यूमन बींग्स हो, चाहे एनिमल्स हो, चाहे आपके फॉरेस्ट्री हो, चाहे आपके जो है वो फसल हो, उसको प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से हानि पहुंचा रहा है, तो वो जो है वो आपके हानिकारक कीट की श्रेणी में आता है। तो जैसे फसलों को हानिकारक हानि पहुंचाने वाले कीट कौन कौन से हैं, जैसे तमाम प्रकार के फली छेदक हो गए, आपके तना भेदक हो गए, एफिड्स हो गए, माइट्स हो गए, तो ये क्या है, फसलों के लिए हानिकारक कीट हो गए। और कुछ ही कीट ऐसे होते हैं जो ह्यूमन बींग्स को नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है ना, जो तमाम प्रकार जैसे मच्छर हो गए, आपके तमाम फ्लाइज हो गई और आपके जो है जुएँ हो गए, ये ह्यूमन बींग्स को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो ये ह्यूमन बींग्स के लिए हानिपूर्वक हानिकारक हैं। तमाम ऐसे कीट हैं जो आपके एनिमल्स को नुकसान पहुंचा रहे हैं, जैसे डांस मक्खी हो गई, तो ये जो है आपके एनिमल के लिए अनुकूल है, हाउस फ्लाई हो गई, हम्म? तो इस प्रकार से जो है जो किसी भी जीव के लिए किसी प्रकार से वो हानि पहुंचा रहा है, किसी को प्रभावित कर रहा है, तो वो किसके अंतर्गत आता है, हार्मफुल इंसेक्ट के अंतर्गत आता है, ठीक है। अब दूसरा क्या है, लाभदायक कीट। कुछ ऐसे भी कीट होते हैं जो कहीं ना किसी न किसी प्रकार से जो है वो लाभ पहुंचाते हैं, ठीक है, तो वो लाभदायक की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। कुछ ऐसे कीट होते हैं जो हमको जो है वो किसानों को या तो वो आर्थिक रूप से जो है वो लाभ पहुंचाते हैं, जिसको हम जिसके जो है जिससे हमको आर्थिक लाभ मिलता है। आर्थिक लाभ का संबंध क्या होता है, मुद्रा से होता है, ठीक है। तो जिसको जिसके द्वारा हमें आर्थिक लाभ प्राप्त होता है वो आपका इकोनॉमिकल इंपॉर्टेंस इंसेक्ट की श्रेणी में आते हैं, तो उनको हम बेनिफिशियल इंसेक्ट भी कहते हैं। तो ऐसे कीट जो हानिकारक कीट तो होते हैं, परंतु कुछ ऐसे कीट भी होते हैं जो कृषि को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से लाभ पहुंचाते हैं, ऐसे कीटों को जो है वो लाभदायक कीट जो है वो कहते हैं। जैसे बेनिफिशियल इंसेक्ट के अंतर्गत आपका आते हैं, जैसे मधुमक्खी हो गया, लाख हो गया, ये आपका थोड़ा सा मिसप्रिंट है, लाख कीट हो गया, आपका रेशम कीट हो गया, ये सारे क्या है आपके बेनिफिशियल कीट के अंतर्गत आते हैं। अक्सर ये क्वेश्चन जो है वो I P B S F O दो हज़ार इक्कीस में पूछा गया है कि निम्नलिखित में से लाभदायक कीट कौन सा है, तो उसमें क्या ऑप्शन था, तमाम कीट थे, तना छेदक, फली भेदक, एफिड्स, माइट्स, उसमें एक ऑप्शन था मधुमक्खी कीट। तो उसको हमने क्या करेंगे, हमने हमको अगर हमको पता होगा कि लाभदायक कीट कौन सा है तो हम उसमें तुरंत जो है वो टिक कर देंगे और वो क्वेश्चन हमारा सही हो जाएगा। तो उसमें एक ऑप्शन दिया था मधुमक्खी कीट यानी हनी बी, तो वो क्या है, लाभदायक कीट की श्रेणी में आ गया, ठीक है। तो अगर हम अच्छे से पढ़े हैं तो हम ज़रूर उस क्वेश्चन को सही करके आएंगे। तो ये जैसे हो गया मधुमक्खी हो गया, लाख हो गया, रेशम कीट हो गया, ये सारे जो है आपके लाभदायक श्रेणी में आते हैं। मधुमक्खी पालन को क्या कहते हैं, एपीकल्चर, एपीकल्चर, ठीक है ना। और लाख कीट को लैकीकल्चर, लैकी कल्चर, और रेशम कीट को क्या कहते हैं, सेरीकल्चर, इस पॉइंट को आप नोट कर लेंगे, ठीक है। यानी मधुमक्खी पालन क्या कहते हैं? एपीकल्चर। लाख कीट पालन कहते हैं लाइकीकल्चर, और रेशम कीट को कहते हैं सेरीकल्चर। मधुमक्खी पालन यानी मधुमक्खियों से क्या प्राप्त होता है? मधुमक्खियों से आपको प्राप्त होता है हनी। मधुमक्खियों से क्या प्राप्त होता है आपको? हनी प्राप्त होता है, हनी बी वैक्स प्राप्त होता है, बी वैक्स मिलता है, और जो है आपको जो है रॉयल जेली मिलता है, रॉयल जेली ये आपको प्राप्त होता है, ठीक है ना। तो हनी से क्या क्या मिलता है आपको? हनी बी से हनी मिलता है, बी वैक्स मिलता है और रॉयल जेली प्राप्त होता है। आपका लाख से क्या होता है? लाख एक प्रकार का कीट होता है जो अपने शरीर से जो है एक प्रकार का प्रोटीन सेक्रीट करता है और उसी प्रोटीन से जो है हम कलेक्ट करके लाख बनाते हैं। लाख का मुख्य रूप से उपयोग जो है तमाम प्रकार के जो है जो विद्युत कुचालक जो सामग्रियां होती हैं, जैसे बोर्ड हो गया, स्विच हो गया, जिसमें विद्युत का संचालन ना हो पाए, वो वस्तुएं बनाई जाती हैं, खिलौने बनाए जाते हैं, तमाम प्रकार के सौंदर्य प्रसाधन की जो सामग्रियां होती हैं उसमें भी लाख का उपयोग जो है वो किया जाता है, ठीक है। इसके इसमें कुछ सौंदर्य को बढ़ाने वाले जो है वो गुण पाए जाते हैं, उसका भी हम लाख में उपयोग करते हैं। और तीसरा क्या है? रेशम कीट। रेशम कीट को क्या बोलते हैं? सिल्कवार्म। रेशम कीट को क्या बोलते हैं? सिल्कवार्म, सिल्क वर्म, ठीक है ना। तो रेशम का महत्व जैसे आप लोग पढ़े होंगे कि रेशम से जो है, रेशम के उत्पादन से जो है वस्त्र बनाए जाते हैं, तमाम प्रकार के वस्त्र में जो है रेशम का उपयोग किया जाता है, जो हमारे लिए काफ़ी इम्पोर्टेंस होता है। तो ये सारे चीज़ें जो है वो हमारे लिए लाभदायक की श्रेणी में आती हैं, जिससे हमें आर्थिक लाभ पहुंचता है, इसीलिए हमको लाभदायक कीट के नाम से जो है जानते हैं, ठीक है। तो ये ज़रूर आप जो है अक्सर एग्जाम में पूछा जाता रहता है कि मधुमक्खी पालन क्या कहते हैं, उसको एपीकल्चर कहते हैं, लाख कीट को कहते हैं लाइकीकल्चर, रेशम कीट कहते हैं सेरीकल्चर। तो ये सब पॉइंट्स बिल्कुल आपको याद होने चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं छात्रों। पीड़क यानी पेस्ट। पेस्ट क्या होते हैं? फसलों को जो जंतु अधिक संख्या में न्यूनतम सीमा से अधिक हानि पहुंचाते हैं, जिसका फसल पर आर्थिक प्रभाव पड़ता है, वह जंतु पीड़क या पेस्ट कहलाते हैं, ठीक है। तो सरल भाषा में समझ लीजिए आप जो है, ऐसे जीव जंतु, कोई भी ऐसे कोई भी जीव जंतु हो जो फसल को, ह्यूमन बींग्स को, एनिमल्स को, फॉरेस्ट्री को नुकसान पहुंचा रहे हैं, वो सारे जो है पेस्ट की श्रेणी में आते हैं, ठीक है। यानी किसी न किसी प्रकार से जो नुकसान पहुंचा रहे हैं वो आपके पेस्ट के अंतर्गत जो है वो आएंगे, ठीक है। चाहे वो आपको वो जो है कीट के रूप में हो, चाहे वो प्रेडिएटर्स के रूप में हो, चाहे आपके वर्टिब्रेट्स हों, चाहे वो नॉन वर्टिब्रेट्स हों, किसी भी रूप में अगर वो नुकसान पहुंचा रहे हैं तो वो सारे जो है वो पेस्ट की श्रेणी में आते हैं, जो फसलों को आर्थिक रूप से जो है वो नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो वो सारे आपके पेस्ट की श्रेणी में आएंगे, ठीक है।
इंसेक्ट पेस्ट यानी पीड़क कीट, इसी से ये भी रिलेटेड है। ऐसे कीट जो फसलों को आर्थिक हानि पहुंचाते हैं तथा जो कि मानव के लिए भी हानिकारक होते हैं, ऐसे कीटों को पीड़क कीट या पेस्ट कहते हैं। तो मैं भी वही चीज़ बता रहा था आपको कि जो किसी न किसी प्रकार के रूप से, हम चाहे वो ह्यूमन बींग्स हो, चाहे एनिमल्स बींग्स हो, चाहे आपके जो है प्लांट्स हो, चाहे आपके फॉरेस्ट्री हो, किसी प्रकार से उसको आर्थिक रूप से अगर नुकसान पहुंचा रहा है, उसका इकोनॉमिकल लॉस कर रहा है, तो वो सारे इंसेक्ट पेस्ट श्रेणी में जो है वो आएंगे। सभी कीट वो पेस्ट हो सकते हैं, लेकिन सभी कीट, सभी पेस्ट जो है वो इंसेक्ट भी नहीं हो सकते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार से जो है इसको हम इंग्लिश में भी डिफाइन करते हैं, insect which cause the economic loss to crop are noxious and health hazard to man his livestock other belonging to known as the insect pest. ठीक है ना, तो वही चीज़ें जो आपको इंग्लिश में भी हमने बताने का प्रयास किया। कुछ छात्र हमारे कह रहे थे कमेंट्स करके, सर इंग्लिश में भी थोड़ा सा बताते रहिए, तो हम उनके लिए भी बिल्कुल उनके साथ हैं, उनको बिल्कुल अलग होने की ज़रूरत नहीं है। हम बीच-बीच में ऐसी शब्दावलियाँ देते रहते हैं कि जिससे वो उनको नुकसान ना हो। ठीक है, तो हम पूरी क्लास जो है एकदम इंग्लिश में नहीं दे सकते हैं क्योंकि हमारे ज़्यादा से ज़्यादा छात्र जो है वो यूपी बोर्ड से हैं। लेकिन हाँ, हम ऐसी कुछ जो भी शब्दावलियाँ हैं जो ना समझने वाले वर्ड हैं उसको हम इंग्लिश में ज़रूर लिखते हैं कि आप लोगों को, इंग्लिश वालों को भी समस्या ना होने पाए। और बीच-बीच में हम हिंदी इंग्लिश मिक्स करके पढ़ाते हैं कि हिंदी समूह वाले और इंग्लिश समूह वाले दोनों छात्रों को उसका लाभ मिल सके। ठीक है, तो इसमें जो है इसका भी मतलब यही है कि ऐसे इंसेक्ट पेस्ट, ऐसे पेस्ट जो आर्थिक रूप से जो है वो फसल हो चाहे ह्यूमन बींग्स हो उसको नुकसान पहुंचा रहे हैं, वो आपके पेस्ट की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, अब अगला पॉइंट है आर्थिक दहलीज स्तर, इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल। ठीक है, it is the very important point. इसको हम जो है वो ईटीएल भी कहते हैं शॉर्टकट में। जैसे इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल है उसको क्या कहते हैं, ईटीएल। ठीक है ना, तो ईटीएल कहीं साठ में लिखा हो तो आप लोग बिल्कुल कंफ्यूज ना होइएगा, या आर्थिक दहलीज स्तर हो, आर्थिक दहलीज स्तर हो, इकोनॉमिक थ्रेशोल्ड लेवल हो, तो वो सारी चीज़ें एक ही हैं। तो ये क्या होता है देखते हैं, आर्थिक दहलीज स्तर पीड़कों यानी पेस्ट का वह घनत्व यानी डेंसिटी जिसे नियंत्रित करने की आवश्यकता है। अगर इस स्तर को वह पीड़कों का नियंत्रण नहीं किया गया तो यह आर्थिक क्षति स्तर यानी E I L, economic injury level जो है वो कारण बन सकता है। तो economic threshold level is the lowest population density of the insect. यह वह अवस्था होती है जब कीटों की संख्या सबसे कम होती है। जब जो है कीटों की संख्या इतनी कम होती है कि वो हमारी आर्थिक क्षति स्तर तक लेकिन होती है, वो यह स्तर होता है जब कीट जो है नुकसान करना प्रारंभ कर देते हैं। तो इसी स्तर में हमको जो है वो एकदम जागरूक हो जाना चाहिए कि अब हमको नियंत्रित करना है, अब हमको कीट को नियंत्रित करना है, अब रोग को नियंत्रित करने की आवश्यकता है। अब उसके बारे में हम थोड़ा सा हम उसका सर्वे करते रहें, हम उसका जो है निरीक्षण करते रहें समय समय पर, ताकि वो फसल को हमारे आर्थिक नुकसान स्तर तक ना पहुंच सके, किसी प्रकार का आर्थिक नुकसान ना हो, ये हमको सचेत रहने की आवश्यकता होती है। वह स्तर होता है हमारा आर्थिक दहलीज स्तर। ठीक है, थोड़ा सा मैं एक ग्राफ के माध्यम से समझाना चाहूँगा कि ये कॉन्सेप्ट आपके बिल्कुल दिमाग में बैठ जाए। तो आइए छात्रों, आइए देखते हैं। देखिए मैं ग्राफ बना रहा हूँ। ये देखिए इसमें जो है ये जो नीचे पॉइंट है ये है टाइम यानी समय, और ये क्या है इंसेक्ट पॉपुलेशन, इंसेक्ट पॉपुलेशन। और ये आपका जो लेवल है, ये जो लेवल है आपका ईटीएल है, ईटीएल यानी economic threshold level, economic threshold level. ठीक है, और ये जो आपका दूसरा जो लाइन है वो है economic injury level, E I L, इसको क्या बोलते हैं, economic economic injury level, economic injury level. तो ये हमारे जो है आपके पेस्ट पॉपुलेशन के दो स्तर होते हैं, एक होता है E I L, E T L, economic threshold level, और दूसरा है E I L, economic injury level. तो ये दोनों जो है आप लोग ध्यान से देखेंगे। ये जो है आपका ऐसे ग्राफ जाता है, ये इस प्रकार से, ये इस प्रकार से जो है है तो इसमें इस प्रकार का ग्राफ जाएगा। ये, ठीक है ना। तो इस प्रकार से देखेंगे आप, इस प्रकार से जो ग्राफ गया है, ये जो है आपका, ये क्या है, एक प्रकार का शून्य। जब आपकी जो है इंसेक्ट पॉपुलेशन जो है वो बिल्कुल जीरो है, तो इस ग्राफ के माध्यम से आप ये समझने का कोशिश करिए कि ये जो लेवल है यहाँ पर क्या है, बिल्कुल इंसेक्ट पॉपुलेशन जो है वो शून्य है, बिल्कुल जो है वो। अब इसके बाद देखेंगे आप यहाँ से धीरे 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 करके जो है वो इंसेक्ट पॉपुलेशन जो है वो बढ़ना शुरू हो गई है, ठीक है। तो ये इंसेक्ट पॉपुलेशन जो है जब ईटीएल पे पहुंचता है, ईटीएल यानी economic in economic threshold level, तो इसे कहते हैं आर्थिक दहलीज स्तर। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो है, यहाँ तक तो, यहाँ तक ये जो लेवल है, यहाँ पर तो हमको कोई जो है no insect seen, no insect seen, मतलब यहाँ तक तो कोई इंसेक्ट जो है वो बिल्कुल पॉपुलेशन जो रहेगी इंसेक्ट की, ईटीएल तक जो किस, किस जो कीटों की जनसंख्या रहेगी वो बिल्कुल मौजूद तो रहे खेत में, लेकिन हमको दिखाई नहीं पड़ेगी। किसी प्रकार के पेस्ट को वो हमारे पास है, वो किसी प्रकार से फसल को नुकसान पहुंचाएंगे भी तो बहुत कम पहुंचाएंगे, उससे कोई हमारा जो है नुकसान होने वाला नहीं है। यानी जो ईटीएल लेवल होता है वहाँ तक हमको किसी प्रकार के नियंत्रण करने की ज़रूरत नहीं होती है। हाँ, नियंत्रण के उपाय को हमको सोचना पड़ेगा कि अगर कीटों का प्रकोप होता है, रोगों का प्रकोप फसल में होता है, तो हमको किस प्रकार की नियंत्रण की विधियों का प्रयोग करना है, कैसे करना है, ये सारी चीज़ को बिल्कुल हमको अलर्ट हो जाना है ईटीएल लेवल पे। फिर ये ईटीएल जो है, जब अगर हमने इसको ध्यान नहीं दिया इंसेक्ट पॉपुलेशन को, तो यह इंक्रीमेंट करते करते कहाँ पहुँच जाएगी, ईआईएल लेवल पर। E I L, E I L level पर जब आर्थिक दहलीज स्तर पर हमारी जो इंसेक्ट पॉपुलेशन, डिजीज पॉपुलेशन जो है पहुंच जाएगी, तो उस समय जो है वो हमको आर्थिक नुकसान होना जो है वो प्रारंभ हो जाएगा और फसल को दिन प्रतिदिन जो है वो आर्थिक नुकसान जो है वो होना ही, किसान को लॉस की ओर जाना पड़ेगा। तो ईटीएल में ही हमको सारे इंसेक्ट के नियंत्रण की विधियों का उपाय कर लेना है कि वह इकोनॉमिक इंजरी लेवल तक जो है वो ना पहुंचने पाए, जिससे हम फसल को नियंत्रित, रोगों को नियंत्रित, कीटों को नियंत्रित समय पर कर लें। तो स्टूडेंट्स, आपको जाहिर सी बात है इस ग्राफ के माध्यम से समझ में आ गया होगा। चलिए फिर से मैं आगे चलता हूँ। अब उसके बाद जो है तो ये <clears throat> ईस्टर्न इटॉल ने भी इसकी डिफिनीशन किया था, lowest population density of pest with economic case damage, ठीक है, इकोनॉमिकल डैमेज। ईस्टर्न इटाल जो थे वो एक जो है एंटोमोलॉजिस्ट थे, उन्होंने भी इसकी डिफिनीशन किया था, दिया था कि lowest population density of pest that will cause economic damage, यानी वह न्यूनतम जनसंख्या कीटों की जो आर्थिक रूप से फसलों को नुकसान पहुंचाता है उसे हम ई टी एल जो है वो कहते हैं। इसी प्रकार से वह अधिकतम जनसंख्या जो फसल को आर्थिक नुकसान पहुंचाती है उसको हम क्या करते हैं, ई I L यानी इकोनॉमिक इंजरी लेवल या आर्थिक दहलीज स्तर, तो उसको भी आप जो है वो, वो समझ सकते हैं। अब एक डिफिनीशन देखो, एकीकृत कीट प्रबंधन, इसको क्या कहते हैं शॉर्ट में, I P M. इसको क्या कहते हैं, I P M, integrated pest management. फसलों के कीटों के प्रबंधन के लिए प्रबंधन के जितने भी संभावित स्रोत उन सभी को एक कार्यक्रम के रूप में समन्वय कर एक साथ उपयोग करना एकीकृत कीट के प्रबंधन या I P M जो है वो कहलाता है। यानी फसलों के नियंत्रण की जितनी विधियां हैं, चाहे आपके जो है वो फिजिकल मेथड हो, फिजिकल मेथड आपके हो, चाहे वो आपके के, केमिकल मेथड हो, केमिकल मेथड हो, चाहे वो आपके मैकेनिकल मेथड हो, मैकेनिकल मेथड हो, चाहे आपके बायोलॉजिकल मेथड हो, यानी कीटों के नियंत्रण की जितनी भी विधियां हैं, चाहे आपको यानी फिजिकल मेथड यानी भौतिक नियंत्रण की विधियां हो, चाहे वो केमिकल मेथड यानी रासायनिक नियंत्रण की विधियां हो, चाहे वो मैकेनिकल नियंत्रण यानी आपके यांत्रिक विधियां हो, चाहे आपके बायोलॉजिकल मेथड हो यानी जैविक विधियां हो, इन सभी को जो है वो एक प्रकार से एकीकृत यानी कंबाइंड रखते हुए जब हम कीट एवं रोगों का नियंत्रण करते हैं तो उसी को हम जो है इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट या इंटीग्रेटेड डिजीज मैनेजमेंट कहते हैं, कहते हैं। ठीक है, समझ में आ गया होगा आपको। जब कीटों एवं रोगों के नियंत्रण की जो विधियां हैं, जैसे रासायनिक नियंत्रण हो गया, आपका भौतिक नियंत्रण हो गया, आपका जो है यांत्रिक नियंत्रण हो गया, आपका जैविक नियंत्रण हो गया, इन सारी विधियों का समायोजन करते हुए और अपने वातावरण को, पारिस्थितिकी को ध्यान में रखते हुए उसके भी बैलेंस को बना करके जब हम कीटों एवं रोगों को नियंत्रित करते हैं तो उसी को हम जो है इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट या इंटीग्रेटेड डिजीज मैनेजमेंट जो है वो कहते हैं। चलिए आगे चलते हैं।
Integrated pest management is an ecosystem. देखिए जो मैं बात बताया वो फिर से आ गया, ecosystem approach to crop production and protection that combine different management strategies and practice to grow healthy crop and minimize use of the pesticide. ठीक है ना। तो ये आईपीएम और आईडीएम एक प्रकार की इस प्रकार की विधि है जिसमें कम से कम पेस्टिसाइड का यूज़ हो, कम से कम इंसेक्टिसाइड का यूज़ हो, और जो हमारे इकोसिस्टम के लिए यानी हमारे वातावरण पर्यावरण के लिए भी जो है वो लाभकारी हो, वहाँ पर जो तमाम प्रकार के जीव जंतु हैं, ह्यूमन बींग्स हैं, उनके लिए भी किसी प्रकार से नुकसान ना पहुँचा सके, हैजार्डस ना हो, उन सब को जो है उन सबको समन्वित रखते हुए जब हम अध्ययन करते हैं तो उसी को आईपीएम कहते हैं। ठीक है, इसके बाद क्या है, कीटनाशक या इंसेक्टिसाइड। इंसेक्टिसाइड क्या होता है? इंसेक्टिसाइड जो है एक प्रकार का कीटनाशक या इंसेक्टिसाइड कहते हैं। इसका जो है इंसेक्ट, कीट वह कैडो टू किल मारना है, यानी एक प्रकार का ये जो है वो आपका लैटिन वर्ड है जिसका होता है इंसेक्ट यानी कैडो और टू किल, यानी कैडो का अर्थ होता है टू किल और यानी उसको मारना। किसको मारना? इंसेक्ट को मारना, यानी कीट को मारना। कीटनाशक एक ऐसे रसायन होते हैं जिसका उपयोग कीटों को मारने के लिए किया जाता है। यानी सीधी सीधी भाषा में है, जो कीट के मार, जो कीटों को मारे वो क्या है? इंसेक्टिसाइड। जो पेस्ट को मारे वो पेस्टिसाइड, जो आपका फंगस को मारे वो फंजीसाइड, ठीक है, जो मोलस को मारे वो मोलस्टिसाइड, जो आपके रोडेंट्स को कंट्रोल करे रोडेंटिसाइड, ठीक है, जो आपके हर्ब्स को कंट्रोल करे यानी खरपतवार नाशी है उसका नाम क्या है? हर्बिसाइड, ठीक है। तो इसी से रिलेटेड चीज़ें हैं, अक्सर एग्जाम में पूछी जाती हैं कुछ चीज़ें, जैसे मुझे जो कीटनाशक को क्या कहते हैं? इंसेक्टिसाइड कहते हैं। फंजीसाइड यानी कवकनाशक को क्या कहते हैं? फंजीसाइड कहते हैं। जो आपके नीमेटोड को मारे नीमेटिसाइड कहते हैं। जो चूहों को मारे उसको रोडेंटिसाइड कहते हैं। जो आपके खरपतवार को मारे वो किसको क्या कहते हैं? हर्बिसाइड यानी वीडीसाइड उसको कहते हैं। तो ये सारे छोटे-छोटे टर्म्स हैं, इसको बिल्कुल आपको याद होना चाहिए। छोटे-छोटे कंपटीशन में, कई सारे कंपटीशन में वो अक्सर जो है आपसे पूछे जाते रहते हैं, ठीक है। अब एक टॉपिक आता है रूपांतरण यानी मेटामॉर्फोसिस। तो हर एक जीव जंतु में, हर एक जीव जंतु, चाहे वो मानव हो, चाहे वो पशु पक्षी हो, चाहे वो कीट हो, सभी में परिवर्तन होता है। सभी में जो शारीरिक रूप से जो परिवर्तन है वो निरंतर जो है वो चलता रहता है, ठीक है। वृद्धि और विकास की प्रक्रिया जो है वो शरीर में निरंतर रूप से चलती रहती है। देखिए मानव में जैसे, मानव में पहले जो है वो जैसे शैशवावस्था आती है, फिर बाल्यावस्था आती है, फिर किशोरावस्था आती है, फिर प्रौढ़ावस्था आती है, फिर वृद्धावस्था आती है। तो ये मानव ही अलग-अलग अवस्था में परिवर्तित होता रहता है। तो उसी प्रकार से हमारे जीव जंतु में कीट हैं जो अलग-अलग स्टेजेस, अलग-अलग रूपों में, अलग-अलग अवस्थाओं में जो है वो परिवर्तित होते रहते हैं, उसी को क्या कहते हैं? रूपांतरण कहते हैं या मेटामॉर्फोसिस कहते हैं सीधी सीधी भाषाओं में। अब लिखित भाषा में समझ लीजिए, यह दो शब्दों से मिलके बना है, यानी मेटा, मेटा का मतलब होता है चेंज या परिवर्तन, और मॉर्फ, मॉर्फ का होता है अर्थात रूप में परिवर्तन। कीटों के जीवन चक्र में अंडे से लेकर प्रौढ़, प्रौढ़ अवस्था तक पहुंचने में होने वाले सभी परिवर्तनों को रूपांतरण या मेटामॉर्फोसिस कहते हैं। तो जो बात मैंने अभी बताई वही यहाँ पर लिखी है, यानी जो परिवर्तन होता है बॉडी में, चाहे वो शिशुअवस्था से लेके प्रौढ़ावस्था तक, उसी को क्या कहते हैं? मेटामॉर्फोसिस या जो है रूपांतरण कहते हैं। ठीक है, तो अब इसमें जो है थोड़ा सा मैं बताना चाहूँगा, कीटों में जो है वो दो प्रकार का मेटामॉर्फोसिस होता है। कीटों में कितने प्रकार का मेटामॉर्फोसिस होता है? इंसेक्ट में, इंसेक्ट में मेटामॉर्फोसिस कितने प्रकार होता है? एक होता है कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस, कंप्लीट कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस, और दूसरा होता है इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस। एक होता है कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस और दूसरा होता है इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस। कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस यानी पूर्ण जीवन चक्र और इनकम्प्लीट मेटामॉर्फोसिस यानी अपूर्ण जीवन चक्र होता है। तो कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस ऐसे कीट होते हैं जिसमें इंसेक्ट की पूरी अवस्थाएं, एग, लार्वा, प्यूपा और एडल्ट, मैं पहले भी बता चुका हूँ। इसके अंतर्गत क्या आता है, जैसे एग, एग, फिर लार्वा, फिर प्यूपा, फिर एडल्ट। ठीक है ना। ये कितनी अवस्थाएं हो गई? एक, दो, तीन और चार, यानी जिसमें चार अवस्थाएं होती हैं, एग, लार्वा, प्यूपा और एडल्ट, वो कंप्लीट में आता है। और जिसमें तीन ही अवस्थाएं होती हैं, एग, फिर निम्फ, फिर एडल्ट, ये आपके किसमें आती है? इनकम्प्लीट में। इसमें क्या, एक, दो और तीन, ठीक है ना। तो जिसमें तीन अवस्थाएं होती हैं, एग, निम्फ, एडल्ट, वो जो है इनकम्प्लीट में आता है। और जिसमें चार अवस्थाएं होती हैं, एग, लार्वा, प्यूपा और एडल्ट, वो जो है कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस की श्रेणी में आता है। कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस का एग्जाम्पल है जैसे बटरफ्लाई हो गया, मॉथ हो गया, जितने भी बोरर इंसेक्ट हो गए, वो सारे आपके कंप्लीट में आते हैं। और जैसे आपके टर्माइट हो गए, आपके ग्रासहॉपर हो गए, तमाम प्रकार एफिड्स हो गए, तो ये सारे जो है आपके इनकम्प्लीट की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, आगे चलता हूँ मैं। अगला है रू ये कैटरपिलर, कैटरपिलर, कैटरपिलर यानी तितली या बटरफ्लाई, मॉथ, बालवॉर्म, बोरर के गण लेपिडोप्टेरा के लार्वा को कैटरपिलर कहते हैं। ये भी एक प्रकार का बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जेआरएफ में, आपके एसआरएफ में, आपके जो है आईपीबीएस एफओ में कई सारे कंपटीशन में अक्सर पूछा जाता है कि व्हाट इज़ कैटरपिलर, निम्नलिखित में कैटरपिलर जो है क्या है, किस श्रेणी में आते हैं, किस ऑर्डर में आते हैं, किसको कहते हैं, ये तमाम अलग-अलग रूप से जो है वो क्वेश्चन जो है वो पुट पुटअप किए जाते हैं। तो कैटरपिलर समझ लीजिए, कैटरपिलर जो है वो कीट की दूसरी अवस्था होती है। एक ही अवस्था को अलग-अलग ऑर्डर्स में अलग-अलग नामों से जानते हैं। तो ये हम जो है आप पढ़ते हैं कि कैटरपिलर जो होती है, जैसे वो बटरफ्लाई हो गया, मॉथ हो गया, आपके बॉल वर्म हो गया, बोरन इंसेक्ट यानी फल को छेदने वाले फली छेदक इंसेक्ट, तना को भेदने वाले, तो जितने भी बोरन इंसेक्ट हैं वो सारे आपके जो है वो इसमें लेपिडोप्टेरा के अंतर्गत आते हैं। तो ये जितने जो लेपिडोप्टेरा जो ऑर्डर होता है, लेपिडोप्टेरा, ये जो लेपिडोप्टेरा आपका ऑर्डर होता है उसके अंतर्गत जितने भी ये इंसेक्ट आते हैं उसका नाम जो है वो लिखा हुआ है। ये सारे जो गण हैं वो लेपिडोप्टेरा के अंतर्गत आते हैं। तो लेपिडोप्टेरा ऑर्डर की जो लार्वा अवस्था होती है, दूसरी अवस्था होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, कैटरपिलर। यानी जो लेपिडोप्टेरा ऑर्डर के जो दूसरी अवस्था होती है कीटों की, उसको किस नाम से जानते हैं, कैटरपिलर के नाम से जानते हैं। ये आप लोग याद रखिएगा। अगला है जो है निम्फ। निम्फ जो है जो बग्स, सफ़ेद मक्खी यानी वाइट फ्लाई, एफिड्स, जैसिड, यानी जितने भी सकिंग पेस्ट हो गए, एक प्रकार से शॉर्ट में आप समझ लीजिए, जितने भी पियर्सिंग एंड सकिंग टाइप के जो आपके फलों, फूलों, तनों का रस चूसने वाले जो आपके इंसेक्ट होते हैं, उनकी जो दूसरी अवस्था होती है नहीं, उसको हम बोलते हैं निम्फ। ठीक है ना, जो उसकी दूसरी अवस्था होती है उसको क्या कहते हैं, निम्फ बोलते हैं। तो ये जितने भी इंसेक्ट होते हैं वो आपके इनकम्प्लीट में आते हैं, इनकम्प्लीट लाइफ साइकिल में आते हैं। तो ये जितने इंसेक्ट होते हैं वो उनके जो दूसरी अवस्था होती है लार्वी की, उसको हम क्या बोलते हैं, निम्फ बोलते हैं। इनके गण होते हैं जैसे हेमिप्टेरा, ग्रासहॉपर, लोकस्ट, ये सारे जो है इंसेक्ट होते हैं, ये अपरिपक्व अवस्था में होते हैं। इनके लार्वा को हम किस नाम से जानते हैं, निम्फ के नाम से जानते हैं। अक्सर ये भी क्वेश्चन जो है आपके तमाम प्रकार के कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं कि निम्फ जो होता है किस आर्डर, निम्नलिखित में निम्फ जो है वो निम्नलिखित में किस आर्डर के इंसेक्ट को कहते हैं। तो उसमें अलग अलग ऑर्डर्स दिए होते हैं। अगर उसमें हेमिप्टेरा आर्डर दिया गया है तो उसके जो है आर्थोप्टेरा आर्डर दिया गया है तो उसको हम जो है टिक करते हैं और वो क्वेश्चन हमारा सही हो जाता है। अब अगला टॉपिक है हमारा ग्रब्स, ठीक है ना। तो ये भी आपका एक प्रकार से सेकंड स्टेज है। Order Coleoptera beetle, weevil, order Hymenoptera, ठीक है ना। जे की, की कीट जैसे बीज, वैप्स, ब्रैकोनाइड्स के लार्वा को ग्रब्स कहते हैं, ठीक है ना। तो ये भी एक वही वर्ड है, बस नाम अलग है। तो जो कोलियोप्टेरा, अगर कोलियोप्टेरा जो ऑर्डर होता है ये सबसे लार्जेस्ट ऑर्डर होता है, लार्जेस्ट ऑर्डर ऑफ इंसेक्ट। अक्सर आपके कंपटीशन एग्जाम में पूछा गया था, आपके जो टीए होता है टेक्निकल असिस्टेंट 2018 के पेपर में आया था कि कीटों का सबसे जो बड़ा ऑर्डर होता है उसका क्या नाम है, तो उस ऑर्डर का नाम होता है कोलियोप्टेरा, ठीक है ना। जो कोलियोप्टेरा इंसेक्ट ऑर्डर होता है वो सबसे बड़ा ऑर्डर जो है वो होता है और सबसे इम्पोर्टेंट होता है। और जो हाइमनोप्टेरा ऑर्डर होता है वो सेकंड जो है वो लार्जेस्ट ऑर्डर जो है होता है। तो जो हनी भी होती है वो किसके अंदर आती है, आपके हाइमनोप्टेरा के अंतर्गत आती है, ठीक है। तो ये जो कोलियोप्टेरा ऑर्डर है और हाइमनोप्टेरा ऑर्डर है, इसके कीट की जो लार्वल स्टेज होती है उसको हम क्या बोलते हैं, ग्रब्स कहते हैं। ये याद रखिएगा कि कोलियोप्टेरा और हाइमनोप्टेरा ऑर्डर की जो दूसरी अवस्था होती है कीट के, यानी लार्वल स्टेज होती है, उसको हम किस नाम से जानते हैं, ग्रब के नाम से जो है वो जानते हैं। इसके एग्जाम्पल दिए गए हैं, इसको नोट कर लीजिएगा। अगला है मैगट। मैगट क्या होता है, जब घरेलू फ्लाई, घरेलू मक्खी यानी हाउस फ्लाई, घरेलू मक्खी क्या इंग्लिश में बोलते हैं, house fly, suit fly, mice, order Diptera, ठीक है ना, के लार्वा को मैगट कहते हैं। और अक्सर ये भी क्वेश्चन आता है आपको I P B S A F O 2022 का क्वेश्चन है कि जो मैगट होता है उस किस, किस, किस ऑर्डर के इंसेक्ट को मैगट कहते हैं, ठीक है ना। तो आपके, आपने टिक किया क्या है, डिप्टेरा। डिप्टेरा के आर्डर को जो है वो मैगट कहते हैं। डिप्टेरा की जो लार्वल स्टेज होती है, जो सेकेंड अवस्था होती है, उसको हम किस नाम से जानते हैं, मैगट के नाम से जानते हैं। बिल्कुल आप कंफ्यूज मत होइएगा, एक एक पॉइंट को अपने दिमाग में बिल्कुल स्थापित कर लीजिए, किसी भी कंपटीशन में आप जो है फेल नहीं होंगे। अगर ये क्वेश्चन आ गया तो आप क्षण भर में इसको हल करेंगे, ठीक है। अगला है स्टार। स्टार क्या होता है, निर्मोचन यानी मॉल्टिंग। मॉल्टिंग कीट के बीज की अवस्था को स्टार कहते हैं। मैं पहले भी आपको समझा चुका हूँ कि ये जो मॉल्टिंग की प्रक्रिया होती है वो इंसेक्ट के बॉडी में होती है, यानी निर्मोचन जिसको कहते हैं। एक प्रकार का जो काइनेटिन प्रोटीन होता है वो सेक्रेट करता है इंसेक्ट, और वो जो है सेक्रेट करने के पश्चात जो है वो डेवलपमेंट में जो है वो मॉल्टिंग की क्रिया होती है। एक मॉल्टिंग से दो मॉल्टिंग के बीच का जो टाइमिंग होता है उसी को क्या कहते हैं, स्टार कहते हैं, ठीक है ना। यानी एक बार त्वचा निर्मोचन करने के बाद जब कीट दोबारा त्वचा निर्मोचन करता है तो उसके बीच का जो समय होता है उसको हम किस नाम से जानते हैं, स्टार के नाम से जानते हैं। ये भी पॉइंट आप बिल्कुल अच्छी तरह से याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं छात्रों, जिसमें टॉलरेंस क्या होता है, यानी सहनशीलता क्या होता है। सहनशीलता किसी पौधे का वह विशेषता है, क्षमता होती है जिसमें कीटों या रोगाणुओं की संख्या अधिक होने पर मेजबान पौधे फसल को क्षति नहीं पहुंचती है, ठीक है ना। तो ये क्या है, एक प्रकार से आप समझ सकिए किसी की आंतरिक क्षमता, सहनशीलता क्या है, किसी की एक प्रकार से इम्यूनिटी। जैसे कोविड का प्रकोप हुआ, ठीक है, तो कोविड का प्रकोप आने के बाद कुछ लोगों को कोविड नहीं हुआ जबकि वो प्रॉपर कोविड के संपर्क में थे, कुछ लोगों को जो है वो कोविड तुरंत पकड़ लिया। उन क्या इसका कारण क्या है, उनकी सहनशीलता। जब किसी रोग का प्रकोप होता है शरीर के अंदर तो हमारी जो आंतरिक क्षमता होती है, इम्यूनिटी, उस रोग से वह लड़ती है। जो हमारे शरीर की एंटीबॉडी होती है वो उस रोग का जब संक्रमण हमारे शरीर में होता है तो उस रोग से लड़ते हैं, हमारे एंटीजन्स होते हैं वो उससे लड़ते हैं निरंतर। जब हमारे एंटीजन्स यानी हमारी जो क्षमता होती है वो कमज़ोर होती है तो संक्रमण जो है हमारे शरीर को पूर्ण रूप से जकड़ लेता है, प्रभावी होता है और रोग का प्रकोप हमारे शरीर में शुरू हो जाता है, ठीक है। तो ये जो हमारी आंतरिक क्षमता होती है, हमारी जो आंतरिक पावर होती है, उसी को हम कहते हैं कैपेसिटी एंड टॉलरेंस कहते हैं। तो इसी प्रकार से फसलों में भी है, तो फसल के अंदर की जो क्षमता होती है, किसी भी कीट या रोगों से लड़ने की जो फसल की आंतरिक क्षमता होती है, जिसको हम इम्यूनिटी कहते हैं, उसी को क्या कहते हैं, टॉलरेंस, ठीक है ना। आजकल वैज्ञानिक जो है तमाम प्रकार की नई नई प्रजातियों में उसकी सहनशीलता को विकसित कर रहे हैं, उसके प्रतिरोधी गुणों को विकसित कर रहे हैं, जिससे फसल जो है वो रोगों एवं कीटों से लड़ सके, उसका संक्रमण होने का कोई प्रभाव फसल पे ना पड़ सके। यही जो है वो आपकी वर्तमान समय में जो नई नई प्रजातियां हैं विकसित की जा रही हैं, जिसको हम रेजिस्टेंस वैरायटी के नाम से जो है वो जानते हैं, ठीक है। तो ये आप समझ गए होंगे कि जो उसकी power of capacity on organism to tolerate unfavourable economical environmental condition, यानी जो अनफेवरेबल जो है इन्वायरमेंटल कंडीशन होती है उसके प्रति उसको सहनशील बनाना, उसके विपरीत मौसम में भी फसल को उसके सहनशील बनाना, चाहे वो रोग के प्रति हो, चाहे वो मौसम के प्रति हो, चाहे किसी जो है कीट के प्रति हो, इन सब के प्रति जो है वो उसको फेवरेबल बनाना, उसके अंदर सहनशीलता डेवलप करना, वही क्या है आपका टॉलरेंस या सहनशीलता है। अब है इसी प्रकार से टॉलरेंस से संबंधित आपका रेजिस्टेंस है, प्रतिरोधिता। तो प्रतिरोधिता पौधों में अवरोध करने की क्षमता होती है जो बहुत से आंतरिक बाह्य कारकों द्वारा संक्रमण के अवसर को कम करता है। यानी प्रतिरोधिता ऐसा गुण होता है जो तमाम प्रकार के बाहरी जो पैथोजेंस हैं उनके संक्रमण को पौधों से बचाता है। पैथोजेंस का मतलब हो क्या? फंगस, बैक्टीरिया, वायरसेस, ये जो प्रकृति में मौजूद हैं, ये अपना ये ये अपना प्रभाव जो है फसलों पर ना दिखाई ना दिखा पाएँ, फसलों के अंदर ऐसी क्षमता डेवलप की जाए, ऐसी प्रतिरोधकता विकसित किया जाए जिससे इनका प्रभाव जो है उन पर ना होने पाए। यही इसी को कहते हैं प्रतिरोधता, यानी प्रतिरोधी गुणों को जो है वो विकसित किया जाए जिससे फसलों में रोगों से लड़ने की क्षमता जो है वो विकसित हो चुके, ठीक है ना। इसी को हम रेजिस्टेंस क्रॉप के नाम से जानते हैं, ठीक है ना। तो resistance is the ability to withstand insect pest and disease which may be conditioned by a number of internal and external factors operate operating reduce the chance of the degree of the infection, यानी संक्रमण की दर को जो है वो कम करना, ठीक है ना। तो यही चीज़ें हैं रेजिस्टेंस, आप लोग इसको जो है वो याद रखेंगे। तो ये सारे जो पॉइंट्स हैं वो आपके कंपटीशन के पर्पज़ से बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। एक एक पॉइंट को आप जो है बिल्कुल अच्छे तरीके से अपनी नोट्स में नोट कर लें और समझ लें, और उसके बाद भी अगर किसी प्रकार की समस्या होती है तो आप हमसे जो है वो कमेंट्स के माध्यम से पूछ सकते हैं या हमारे पर्सनल व्हाट्सएप पे जो है मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो ये इसका वॉल्यूम फर्स्ट है, एक वॉल्यूम सेकंड भी है, मैं उसको भी आपको नेक्स्ट वीडियो में जो है वो पढ़ाऊँगा। तो ये सारी चीज़ें आप बिल्कुल कंठस्थ करते चलें। ये सारे चीज़ें जो है वो आपके एकेडमिक के लिए इम्पोर्टेंट तो आई हैं, साथ साथ जब आप फ्यूचर में किसी कंपटीशन में बैठेंगे तो वहाँ भी ये सारी चीज़ें जो है वो पूछी जाती हैं। तो वहाँ भी आप जो है अगर आप आज अभी से इसको सही रूप से पढ़े हुए हैं तो आप जो है आगे आपको कोई समस्या नहीं होनी पाएगी। तो इस प्रकार से जो है जितनी भी मेरी क्लासेज हैं वो एक प्रकार से आपके कंपटीशन के व्यू से जो है वो मैं पढ़ा रहा हूँ और आपके जो एकेडमिक सीज़न है उसके व्यू से मैं पढ़ा रहा हूँ। तो दोनों व्यू को मैं ले चल रहा हूँ। मुझे आपको पूर्ण रूप से जो है वो जैसा आपने पढ़ा ना कि रेजिस्टेंस बनाना है, आपको कंपटीशन के लिए हमको क्वालिफाई कराना है, तो उसके हिसाब से हमको आपको तैयारी करनी है। तो आज के बस क्लास में छात्रों बस इतना ही। नेक्स्ट क्लास में जो है हम एक नए जो है वो गर्व के साथ, नए जोश के साथ फिर मिलते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।